गुड मॉर्निंग गाइस, मैं हूं सोनिया और मैं अपने चैनल पर लेकर आती हूं ऐसी वीडियोस जो कि आपके लिए बहुत ही यूज़फुल होती हैं। और आज भी मैं Kuchh Aise kitchen Hacks लेकर आई हूं जो कि आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज की ये वीडियो। तो जो मेरा पहला हैक है इस तरह से गैस के साथ है। जब हम कोई भी फ्राई की चीज़ बनाते हैं तो कई बार क्या होता है कि उसमें पानी के छींटे चले जाते हैं, या फिर क्या होता है कि हम स्नैक्स बनाते हैं जो कि फ्रोजन होते हैं तो उसमें पानी होता है कि उस वजह से जो सारे छींटे हैं उछलकर हमारी गैस के ऊपर आ जाते हैं। तो ये देखें इस तरह से गैस है जो हमारी सारी गंदी हो जाती है, सारी ऑयली हो जाती है, सारा ऑयल है जो इस तरह से बिखर जाता है। तो चलिए हम इसको साफ करते हैं। तो मैंने लिया है इस तरह से टेलकम पाउडर। तो जहाँ जहाँ पर ऑयल गिरा हुआ है तो वहाँ पर मैं सारा टेलकम पाउडर है इस तरह से बिछा दूंगी। तो अगर हमारे पास एक्सपायरी हो ना टेलकम पाउडर तो हम वो यूज़ कर सकते हैं। हमारा टेलकम पाउडर भी यूज़ हो जाएगा और हमारी जो गैस है वो भी हमारी क्लीन हो जाएगी। तो जो बिगनर्स होते हैं ना उनके लिए ये हैक बहुत ही यूज़फुल होने वाला है, क्योंकि हम जैसी लेडीज़ तो बहुत ही इजीली अपना काम कर लेते हैं, पर जो बिगनर्स होते हैं ना उनको ऐसे काम करने बहुत ही मुश्किल लगते हैं। तो उनके लिए ये हैक बहुत ही यूज़फुल होने वाला है। तो इस तरह से बस टेलकम पाउडर को लगाएं और बहुत ही आसानी से इसको साफ कर सकते हैं। तो ये देखें जहाँ जहाँ पर भी ऑयल था मैंने वहाँ पर सारे टेलकम पाउडर है जो वो मैंने बिछा दिया। अब हमने क्या करना है, हमें या तो ले लेना है न्यूज़पेपर या फिर ले लेना है इस तरह से टिश्यू पेपर। आपके घर में जो भी हो आप वो यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यूज़ करने लगी हूँ इस तरह से टिश्यू पेपर। तो टिश्यू पेपर से मैं सारा जो टेलकम पाउडर है इसको क्लीन कर दूंगी। टेलकम पाउडर लगाने से क्या होता है कि जो हमारी गैस है ना कहीं पर भी हम यूज़ करेंगे इस तरह से ये वाला हैक, तो क्या होगा कि वो जगह ना ऑयली नहीं होगी। तो ये देखिए सारा ऑयल जो है वो टिश्यू पेपर के ऊपर आ रहा है। अगर हम यही किसी कपड़े के साथ हम साफ करें ना तो क्या होता है कि जो हमारी गैस है ना वो भी ऑयली हो जाती है और जो हमारा कपड़ा है ना वो भी ऑयली हो जाता है और वो ना फिर यूज़ करने में नहीं आता, क्योंकि वो ना चिकनाहट सी उसमें आ जाती है। तो फिर अगर हम यूज़ करते हैं ना वो कपड़ा तो फिर उससे ना अच्छे से क्लीन नहीं होता। तो ये हैक अगर हम अपनाएंगे ना तो इससे हमारा बहुत ही टाइम बचने वाला है। तो ये देखें इस तरह से हम सारा है जो जहाँ जहाँ ऑयल है इस तरह से हम इसको अच्छे से क्लीन कर सकते हैं। तो बिगनर्स के लिए तो ये बहुत ही यूज़फुल है। तो ये देखिए मैंने सारी की सारी जो गैस है इससे साफ कर दी है और ये देखो किस तरह से चमक उठी है जो मेरी गैस है। तो बिल्कुल भी ऑयल यहाँ पर नहीं है। तो ये वाला हैक कैसा लगा आपको मुझे बताना, अगर अच्छा लगा हो तो कमेंट करके मुझे बताना। तो ऐसे ही हैक मैं आगे भी आपके साथ share करती रहूँगी। तो दूसरा हैक है वो है इस तरह से मिक्सर जार के साथ। जब हम मिक्सर जार को यूज़ कर लेते हैं तो इस तरह से वॉश करने के बाद हम क्या करते हैं, अपने काउंटर टॉप पर इस तरह से उल्टा करके रख देते हैं ताकि ये अच्छे से सूख जाए। पर ये सूखेगा किस तरह से, क्योंकि इसको नीचे से हवा तो मिल नहीं रही है, कहीं से भी हवा तो पास हो नहीं रही, तो ये सूखेगा कैसे। जब हम इसको उठाते हैं ना तो इस तरह से जो डॉट्स हैं पानी के लगे होते हैं, कुछ कुछ सूखता है, बाकी डॉट्स इसी तरह से पानी के लगे रहते हैं जो कि अच्छे से सूखता नहीं है। और दूसरी प्रॉब्लम क्या होती है कि जो हमारा नीचे से ब्लेड है ना, वहाँ उसके नीचे ना हल्का हल्का सा ना जंग लगना स्टार्ट हो जाता है और जो इसकी शार्पनेस है ना वो भी ख़त्म होने लग जाती है। तो इस तरह से जो हमारा मिक्सर जार है ना वो ख़राब होने लग जाता है। तो अगर हम इस तरह से सुखाते हैं तो, और हम क्या करते हैं फिर, या तो फिर हम कपड़ा लेते हैं, उस कपड़े के साथ इस तरह से हम उसको अच्छे से क्लीन कर लेते हैं अंदर से। इससे क्या होता है, ये क्लीन तो हो जाता है पर जो इसमें मॉइस्चर होता है ना वो नहीं जाता बिल्कुल से भी, क्योंकि हल्का हल्का सा तो ये साफ हो जाता है पर मॉइस्चर इसमें रहता है, जिससे क्या होता है कि इसमें से बैड स्मेल आने लग जाती है। जब हम इसको दोबारा यूज़ करते हैं ना तो इसमें से अलग सी स्मेल आती है जो कि बिल्कुल भी अच्छी नहीं होती है। और हम इसमें कोई मसाले वगैरह पीसते हैं ना तो उसमें मॉइस्चर आता है तो वो ख़राब हो जाता है। तो हमें क्या करना चाहिए, जब हम ना खाना वगैरह रोटी वगैरह बना लेते हैं ना तो जब हल्का सा तवा गर्म रहता है ना, ज़्यादा नहीं, हल्का सा तवा जब गर्म रहता है तब हमें क्या करना है, हमें अपने मिक्सर जार को इस तरह से उल्टा करके रख देना है। इससे क्या होगा, इसको नीचे से हीट मिलेगी, जिससे कि ये सारा का सारा है जो सूख जाएगा और जो इसके ब्लेड है ना वो भी खराब नहीं होंगे, तीखे के तीखे रहेंगे, शार्प रहेंगे। इससे बहुत ही फायदेमंद होने वाला है, काम भी आसान होने वाला है और जो इसमें बैड स्मेल है वो भी नहीं रहेगी। तो जो अगला हैक है मेरा इस तरह से सूखे आटे के साथ है। हम सब कोई ना कोई कंटेनर रखते हैं इस तरह से सूखे आटे को रखने के लिए, क्योंकि जब हम रोटियां बनाते हैं ना तो इस तरह से सूखा आटा यूज़ करते हैं। तो इस इन दिनों क्या होता है, एक तो चींटियां इसमें चले जाती हैं, दूसरा क्या होता है कि इसमें मानसून में कीड़े वगैरह भी लग जाते हैं। तो हमें क्या करना चाहिए कि हमारा जो सूखा आटा है बिल्कुल फ्रेश का फ्रेश रहे, इसमें कोई भी चींटियां ना आए और ना ही इसमें कोई कीड़े वगैरह लगे, और जो हमारी रोटियां हैं ना वो भी हमारी बहुत ही बढ़िया से बने। तो चलिए मैं बताती हूँ आपको। हमें कर लेनी है गैस को ऑन, हमें रख लेना है इसके ऊपर तवा। तवे के ऊपर हमें क्या करना है, ये जो सूखा आटा है वो हमें सारा डाल देना है, जितना हम यूज़ करते हैं ना उतना हमें डाल लेना है। जब हम रोटियां बना लेते हैं ना तो उसके बाद भी हम ये सूखे आटे को इसको सेक सकते हैं इस तरह से। थोड़ा सा हल्का हल्का सा इसको सेकना है, भुनना है, मतलब हल्का हल्का सा करना है, इसको ज़्यादा नहीं करना है, ज़्यादा हमें ब्राउन नहीं करना है। बस हमें क्या करना है, इसमें जो मॉइस्चर होता है ना हमें वो ख़त्म करना है। बस जब आपको नज़र आएगा ना, दिखेगा कि आपको स्मेल आएगी, हल्की हल्की सी इसमें से स्मेल आने लग जाएगी ना, तब आपको क्या करना है कि इसको बंद कर देना है गैस को।
तो बस हमें हल्का हल्का सा इसको भूनना है, बस हमें इसमें से मॉइस्चर ख़त्म करना है। जब मॉइस्चर ख़त्म हो जाएगा ना, फिर क्या होगा ना तो इसमें कोई कीड़ा लगेगा और जो इसकी में रोटियां हैं ना वो भी बहुत से बढ़िया से बनेगी। तो बस अब मैंने इसको बंद कर दिया है गैस को। अब मैं इसको हल्का सा ठंडा करने के बाद तो सारा जो सूखा आटा है वो मैं इस तरह से कंटेनर में डालने लगी हूँ। तो ये देखिए, अब मैं आपको बताती हूँ रोटियाँ बनाकर भी। तो ये देखिए, हमें एक बार ही बस सूखा आटा लगाना है अपने पेड़े पर। तो इसको अब रोटी को हम इस तरह से बेल लेंगे। इस तरह से क्या होगा, जो सूखा आटा है ना बिल्कुल हमें कम लगाना पड़ेगा। जो हमारा काउंटर टॉप टॉप है ना वो भी क्लीन का क्लीन रहेगा, नहीं तो क्या होता है ना हमारा काउंटर टॉप सारा सूखे आटे से ही भर जाता है। तो ये देखिए, बहुत ही बढ़िया सा हैक है ये। तो अगला हैक मेरा है इस तरह से हरी मिर्ची के साथ, क्योंकि कई बार क्या होता है कि हम ना काफ़ी सारी हरी मिर्च है वो काटते हैं, कई बार इतनी तीखी मिर्च होती है ना जो कि ना हम दो चार ही काटे ना तो हमारे हाथों में से ना इतनी जलन होने लग जाती है ना, तो हमारे हाथों के साथ साथ ना जहाँ जहाँ पर भी हमारा हाथ जाता है, चेहरे पर जाता है, आँखों पर जाता है, जहाँ भी जाता है ना वो वो उस एरिया ना हमारा सारा के सारा ना जलन से भर जाता है। तो हमें ना बहुत ही प्रॉब्लम होती है। कई बार तो हम मिर्च का अचार वगैरह डालते हैं तो कितनी सारी मिर्ची हमें इस तरह से काटनी होती है तो हमारे हाथ हैं जो जलन से भर जाते हैं। हम कितना भी इसको धो लें, वॉश कर लें, चाहे हम इसको साबुन लगा लें, कुछ भी कर लें, पर क्या होता है कि जलन है जो वो निकलने का नाम ही नहीं लेती है। तो हमें क्या करना चाहिए कि जो हमारे हाथों में से जलन है वो एकदम से भाग जाए। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ। तो हमें क्या करना है, हमें ले लेना है कच्चा दूध और कच्चे दूध में ना इस तरह से अपने हाथों को डाल लेना है। तो इस तरह से डालने से क्या होगा कि जो कच्चा दूध होता है ना, इससे जो हमारे अंदर जो गर्मी आ जाती है, क्योंकि ये ना एक तरह से गर्मी ही होती है, मिर्ची की जलन होती है, वो एकदम से ठीक हो जाती है। तो अगर हमारे घर में कच्चा दूध ना हो तो हमें फ्रिज में से ठंडा दूध ले लेना है, उससे भी उसको यूज़ करके भी आप ऐसा कर सकते हैं। तो ये दूध को यूज़ करने के बाद इसको फेंके नहीं, अपने पौधों में आप डाल दें। तो अगर आपके पास दूध नहीं है, आप कच्चा दूध नहीं है या वैसे नहीं आप करना चाहते, तो आप क्या करें, इस तरह से दही ले लें। दही लेने से इस तरह से दही को लगा लें। दही भी ठंडी होती है जिससे कि जलन है एकदम से भाग जाएगी और क्या होगा कि आपके हाथ है ना वो भी क्लीन हो जाएंगे। अब थोड़ी देर के लिए ना इस तरह से अपने सारे हाथों पर दही को इस तरह से फैला लें। एक तो जलन है वो निकल जाएगी और आपके हाथ है जो जो भी मैल वगैरह होगी ना आपके हाथों में वो भी सारी निकल जाएगी। तो कैसे लगे आपको ये मेरे छोटे छोटे से हैक्स? अगर अच्छे लगे हों तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। मिलते हैं आपसे एक अलग नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।